हे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रिंस और दोस्तों Google ने अपने latest AI Google Assistant अब Marshmallow के लिए officially update कर दिया है तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप अपने device में से कैसे install कर सकते हैं तो दरसल अगर आप अभी देखेंगे तो मैं Android Marshmallow पे हूँ और अगर मैं अगने home button को tap या press करता हूँ तो अभी Google now on tap open हूँ रहा है वो इसलिए क्योंकि Google Assistant अभी मेरे device पर update नहीं हुआ है तो मैं आप अब लोगों को बताऊँगा और साथ की साथ खुद भी update करूँगा कि हम Google Assistant कैसे update कर सकते हैं तो आपको सबसे पहले Play Store में जाना है Play Store में जाने के बाद आपको जाना है My App Solis Section में तो swipe करके My App Solis Section में चले जाईए और वहां से अपनी जितनी भी apps हैं उन्हें update कर लीजिए अगर आप सारी apps update नहीं कर सकते तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब Google App update कर लीजिए बस आपका काम हो जाएगा तो ये वाली Google App है जो आप update कर लीजिए इसके बाद update करने के बाद आपको Chrome Browser open करना है Chrome Browser open करने के बाद यहां आपको search bar में लिखना है Google Play Services तो बस आपको ये लिखना है क्योंकि Google Play Services अगर आप directly Play Store में ढूणिगे तो आपको result नहीं मिलेगा तो search कर लीजिए उसके बाद पहला ही result होगा Google Play Services बीटा करके उसे click कर दीजिए click करने के बाद यहां आपको मिलेगा become a beta tester उस पे भी click कर दीजिए ये सीधे play store में खुलेगी link play store में जैसी खुल जाए यहां option होगा uninstall का तो आपको नीचे जाना है और यहां beta tester बनने के लिए enroll कर देना है program में join in करने के लिए तो यह तकरीबन 5-10 नेट लेगा उसके बाद आपको update का icon दिखाई देगा तो बस update कर लीजिए update करने के लिए थोड़ी देर लगेगी download होने में जो भी time लगता है उसके बाद यहां पे आप install होना start हो जाएगा तो सबसे पहले आपको सारे recent जो app है उन्हें kill करना है तो task bar में जाके उन्हें kill कर दीजिए memory clear कर दीजिए उसके बाद settings में जाईए और my app solid section में चले जाईए तो नीचे आपको अगर Xiaomi का device use कर रहे हैं तो आपको नीचे की तरफ मिलेगा installed apps तो उसमें चले जाईए उसमें जाने के बाद आपको Google app search करनी है तो scroll करते रहे हैं और Google app search करके उसपे click कर दीजिए और यहां पे आपको clear memory का एक option मिलेगा अगर आप Xiaomi का device use कर रहे हैं तो आपको manage memory का option मिलेगा उसपे click करने के बाद clear Google search data और clear cache memory पे click कर दीजिए सारी memory clear कर लीजिए उसके बाद यहां पे आपको दुबारा अपनी memory clear करनी है task bar में जाके उसके बाद यहां आपको दुबारा setting में जाना है और इस बार आपको language and input वाले section में जाके अपने device की language change करनी है डरिये मत English ही रखनी है बट English United States रखनी है और Google keyboard की भी language आपको United States ही रखनी है इसके बाद एक बार फिर से installed app में जाईए और एक बार दुबारा से Google app को ढूंड़िए और वापस manage space में जाके जितनी भी आपकी memory है उसे clear कर दीजिए और अपनी cache memory भी clear कर दीजिए इसके बाद एक बार फिर से task bar में से अपनी apps हैं उन्हें remove कर दीजिए और अब आप अप home button को press करेंगे तो आप देखींगे आपका Google Assistant आ चुका है तो बस आपको यह दो तीन steps दो तीन बार follow करने हैं और बड़ी असानी से आपका Google Assistant आपके device में installed हो जाएगा अब आप इसे setup कर सकते हैं basic जो भी setup होता है उसके बाद यहाँ पे आप अपनी voice setup कर सकते हैं ताकि जो Google Assistant है वो आपको अच्छे से recognize कर पाए और आपकी जो आवाज है उसे अच्छे से respond कर पाए Google Assistant है काफी अच्छा AI है अगर हम इसके compare करें directly Siri से तो यह उसके मुकाबले काफी अच्छा है और Siri के मुकाबले इसलिए अच्छा है क्योंकि इसमें आपको थोड़ा बहुत humor भी मिल जाता है जैसा हम पहले Google now on tap में हमें देखने को नहीं मिलता था तो बस आशार रखता हू मैं मिलता हूं आप सभी कोई करने और exciting वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम धन्यवाद